परमेश्वर अपनी बात आप तक पहुंचाना चाहता है किसी ना किसी माध्यम से। इसलिए परमेश्वर ने कलीसिया बनाया है ताकि वो इस Bible के जरिए, इस वचनों के जरिए वो आपको बता सके कि वो आपसे कितना प्रेम करता है। Praise the Lord. आकाश और धरती को रचने वाला यीशु हमारा प्रभु है। Bible बताती है, सिर्फ Bible बताती है कि हम कहां से आए हैं, हमें इस धरती पर क्या करना है और हमें कहां जाना है। सिर्फ और सिर्फ Bible. हालेलुया। जब आप इस चीज को समझ जाते हैं कि आपको धरती पर करना क्या है, क्या है, शैतान आपके जहन में गलत चीजें लेकर आता है। आप रोटी रोजी के लिए भागते रहते हैं। परमेश्वर कहता है इसकी जरूरत नहीं है। आमीन। वो कहता है जब पक्षी और जो पक्षी है जो उड़ते हैं, जब मैं उनको रोज रोटी देता हूं तो क्या मैं तुमको नहीं दे सकता हूं? आमीन। इस लॉकडाउन में अगर आपने काम नहीं किया तो आप में से कोई है जो भूखा सोया हो? आमीन, आमीन। किसने किया? परमेश्वर ने। उसने बताया कि वो आपके साथ है। हमें बस इस चीज को महसूस करना है कि वो है। संसार का जो पाप है ना, वो हमें परमेश्वर से दूर करता है। संसार हमसे कहता है कि हमारे अंदर बुद्धि है, मैं हूं। पहला यूहन्ना दो का सोलह अगर हम पढ़ेंगे तो वचन बताता है, संसार कहता है, पढ़िए बेटा, फर्स्ट जॉन टू सिक्सटीन, क्योंकि जो कुछ संसार में है अर्थात शरीर की अभिलाषा, आंखों की अभिलाषा, जीविका का घमंड, वो पिता की ओर से नहीं परंतु संसार की ओर से है।
हालेलुया।
शरीर की अभिलाषा है, जो आप शरीर से, जो आप शरीर के लिए कमाते हैं, आपकी अभिलाषाएं शरीर के लिए खत्म ही नहीं होती हैं, खत्म ही नहीं होती हैं। कितना भी कुछ खा लें, दोपहर को खाते हैं तो रात के खाने की इंसान को इंतजार होता है, सोचता है क्या बनाएंगे, कल रात को खाया तो कल सुबह क्या बनेगा। संतुष्टि मिलती नहीं आपको। इसलिए शरीर की अभिलाषा, आंखों की आशा, लालसा, ये कभी खत्म नहीं होती है। और ये किसकी ओर से है? शैतान की ओर से। Praise the Lord. शैतान हमें उलझा के रखता है ताकि हम उस परमेश्वर के सामर्थ्य को ना समझ पाए, उस परमेश्वर की कृपा को ना देख पाए। आमीन।
आप में से बहुत शादीशुदा विवाहित जोड़े यहां बैठे हैं। क्या आप में से कोई है जो तय कर सकता है कि अगले साल मैं एक बच्चे को जन्मूंगा? नहीं। बच्चा जन्मते आप ही हैं, लेकिन आप कर, आप बता नहीं सकते। तय करना किसके हाथ में है? आमीन। Bible कहती है कि जब आप इस संसार में नहीं थे तब भी उसने आपके लिए योजनाएं बनाई हैं। आमीन। यिर्मयाह एक का चार और पांच पढ़िए। यिर्मयाह, जर्मिया एक चार और पांच, जल्दी पढ़िए। हालेलुया, पढ़िए बेटा।
तब यहोवा का यह वचन मेरे पास पहुंचा, गर्भ में रचने से पहले ही मैंने तुझ पर चित्त लगाया और।
हाँ, गर्भ में रचने से पहले ही मैंने तुझ पर चित्त बनाया, चित्त लगाया। ये आपकी बात हो रही है ब्रदर, ये आपकी बात हो रही है, ये आपकी हो रही है, ये आपकी बात हो रही है। गर्भ में रचने से पहले, आप अपनी मां के गर्भ में आए उससे पहले उसने आप पर चित्त लगाया, ध्यान लगाया। आमीन। आप अपनी मां के घर में आए उससे पहले आप पर परमेश्वर ने चित्त लगाया, तो सोचिए वो आपसे कितना प्रेम करता है। क्या वो आपको आजमाइशों में छोड़ेगा? क्या वो परीक्षाओं में आपसे दूर चला जाएगा? आमीन। वो चाहता है कि आप उसे समझें, जानें। आमीन। और परमेश्वर के पास आने का सिर्फ एक ही रास्ता है कि हमारे अंदर जो पाप है वो निकल जाए। अगर हम अपवित्र हैं तो हम परमेश्वर के योग्य नहीं हैं, आप नहीं मिल सकते। क्या आप दूध में एक बूंद नींबू डालकर उसे पी सकते हैं? फट जाएगा। एक बूंद कुछ नमक डालकर क्या आप दूध को पी सकते हैं? नहीं, क्योंकि दूध की तासीर पवित्र है। इसी तरीके से आप उस परमेश्वर के पास पाप के साथ नहीं जा सकते। उसके लिए आपको पवित्र होना पड़ेगा। आमीन। और आप अपने आप पवित्र नहीं हो सकते। हेलो, आपने कहा कल की मेरी शर्ट गंदी थी, कल की मेरी पैंट गंदी थी, लाओ आज मैं धोबी के धुले हुए कपड़े पहनता हूं। आप शारीरिक रूप से शुद्ध हो सकते हैं लोगों की नजरों में, लेकिन अगर आपके अंदर पाप है तो आप शुद्ध नहीं हैं, तो आप परमेश्वर से नहीं मिल सकते। परमेश्वर आपको नहीं स्वीकार करेगा। क्यों? क्योंकि आपके अंदर पाप है। हेलो, और ये पाप कई रूप में होता है। Praise the Lord. इसीलिए यीशु मसीह मरा, इसीलिए यीशु मसीह 2000 साल पहले धरती पर आया, इसीलिए यीशु मसीह आदमी और औरत के संबंध से पैदा नहीं हुए, क्योंकि आदमी और औरत से जो भी बच्चा जन्मता है उसके अंदर पाप है। Praise the Lord. उसके अंदर पाप है। अब आप कहेंगे पास्टर एक 4-6 महीने का बच्चा है, उसके अंदर कैसे पाप हो सकता है? 6 महीने का बच्चा, उसके अंदर कैसे पाप होगा? मैं आपको बताता हूं, पाप लहू में होता है, पाप ब्लड में होता है। मान लीजिए आपका 6 महीने का बच्चा है और आप उस 6 महीने के बच्चे को लेकर अपनी सहेली से मिलने जाती हैं और उसका बच्चा भी तकरीबन 5-6 महीने का है और वो बच्चा रो रहा है, आपकी सहेली का बच्चा रो रहा है, और अब आपने अपने बच्चे को उसके पास लिटाया और उसका बच्चा उठा लिया अपनी गोदी में उसे चुप कराने के लिए, है ना? क्या होगा? आपका बच्चा रोने लगेगा कि मेरी मां ने दूसरे बच्चे को उठा लिया। होता है कि नहीं होता है? क्या था बच्चे में, क्यों उठाया, क्या आया उसके अंदर? ईर्ष्या। उस बच्चे के अंदर क्या आया? ईर्ष्या कि मेरे मां ने दूसरे बच्चे को उठा लिया है। आमीन। ईर्ष्या करना क्या है? पाप। किसी ने सिखाया उसे? वो कहां से आया? ब्लड से आया। इसीलिए यीशु मसीह यूसुफ के ब्लड से पैदा नहीं हुए, इसीलिए यीशु मसीह आदमी औरत के संबंध से पैदा नहीं हुए। यीशु मसीह पवित्र आत्मा के सामर्थ्य से मरियम की कोख में आए। Praise the Lord. इसीलिए उनमें पवित्रता है। इसीलिए यीशु मसीह मरे क्रूस पर और उन्होंने क्या कहा? अगर तुम मरे ताकि संसार का पाप उन्होंने अपने ऊपर ले लिया। Praise the Lord. संसार का पाप उन्होंने अपने ऊपर लिया। अगर आप विश्वास करेंगे कि यीशु मसीह ने आपका पाप लिया है और आप यीशु मसीह को प्रभु मानेंगे, आप पापों से मुक्त हो जाएंगे।
और यीशु मसीह सिर्फ आपके पापों को लेकर क्रूस पर मरा ही नहीं है, वो मर के जिंदा हो गया है और आज तक जिंदा है। उसकी कब्र खाली है इजराइल में। Praise the Lord. उसने कोई पाप नहीं किया था, उसने कोई गुनाह नहीं किया था। दूसरा कुरिन्थियन पांच का इक्कीस, दूसरा कुरिन्थियन पांच का इक्कीस, उसने कोई पाप नहीं किया था। अच्छा, यहां जितने भी लोग बैठे हैं, क्या आप ये समझते हैं कि आप पवित्र हैं? कितने विश्वास करते हैं, कितने दावा कर सकते हैं मैं पवित्र हूं सर? कोई दावा कर सकता है मैं पवित्र हूं? सब में पाप है। लेकिन जब आप यीशु मसीह के नाम के साथ अपने जीवन को बिताते हैं तो उसकी पवित्रता आपकी हो जाती है। आमीन। उसकी पवित्रता आपकी हो जाती है। दूसरा कुरिन्थियन पांच का इक्कीस पढ़िए।
जो पाप से अज्ञात था उसी को उसने हमारे लिए पाप ठहराया।
जो पाप से अज्ञात था, किसकी बात हो रही है यहां पर? यीशु मसीह की, जो पाप नहीं जानता था। आमीन। इस भाई ने इस भाई का खून कर दिया और इसका एक साल का बच्चा वहां खड़ा हुआ है और इस भाई ने खून का जो हथियार है, जो चाकू है, उस बच्चे के हाथ में थमा दिया। पुलिस आई, पुलिस क्या देखती है? एविडेंस। हथियार कहां था? बच्चे के हाथ में। बच्चा लिए खड़ा, बच्चा अंकल ये क्या है? मैं परमेश्वर कहता है उसने पाप नहीं किया, वो पाप से अनजान था, जैसे वो बच्चा पाप से अनजान है। उसने चाकू फेंका नहीं, उसको नहीं पता है कि इस चाकू से खून हुआ है, उसको नहीं पता ये चाकू जो है मुझे मुजरिम ठहरा देगा, उसको नहीं पता है, क्योंकि वो पवित्र बच्चा है। आमीन। इसी तरीके से शैतान आपके संग छलता है, शैतान आपको छलकर पाप में डालता है और परमेश्वर से दूर कर देता है आपको। इसलिए फर्स्ट कोरिन्थियन फाइव का ट्वेंटी वन, जो पाप से अज्ञात था उसको उसने हमारे लिए पाप ठहराया कि हम उसमें होकर परमेश्वर की धार्मिकता बन जाएं।
Praise the Lord. परमेश्वर की धार्मिकता। हेलो, आप दुनिया में बहुत मकाम पाना चाहते हैं, जद्दोजहद करते हैं सुबह से शाम तक, अपने बच्चों को पढ़ाते हैं साहब, बड़ी बड़ी पढ़ाइयाँ, बड़ी बड़ी डिग्रियां दिलवाने की आप कोशिश करते हैं, बड़े बड़े धंधे आपके लिए, बड़ी बड़ी नौकरियों के लिए आप प-, प-, मेहनत करते हैं, एग्जाम्स देते हैं, इंटरव्यूज देते हैं, लेकिन परमेश्वर कहता है कि यदि तू यीशु मसीह पर विश्वास करता है तो मैं तुझे अपनी धार्मिकता देता हूं। आमीन। उसकी धार्मिकता का मतलब पता क्या है? उसकी धार्मिकता का मतलब है कि स्वर्ग में दाखिला लेने का सर्टिफिकेट। आमीन। यस। दर्ग स्वर्ग में एंट्री लेने का टिकट। आमीन। क्यों मरा यीशु? क्यों यीशु मसीह मर के जिंदा हो गया? ताकि भाई मैं और आप परमेश्वर के पास जा सकें। इब्रानियों नौ का सत्ताईस, इब्रानियों नौ का सत्ताईस। आपको पता है इंसान बहुत बड़ी भूल करता है। आप समझते हैं कि मौत आपका अंत है। आदमी समझता है कि उसका अंत मौत है। चलो यार इस जीवन में ऐश करो, खाएंगे पिएंगे और मरना ही है ना, उसके बाद तो मर जाएंगे। Bible क्या कहती है सुनिए।
और जैसे मनुष्य के लिए एक बार मरना और उसके बाद न्याय का होना नियुक्त है।
आमीन। आपको पता है जानवर भी जीते हैं, जानवरों का भी जन्म है, आदि है और अंत है। Praise the Lord. जानवरों का, इंसान का भी आदि है लेकिन अंत नहीं है। जानवरों का आदि है और अंत क्यों है? क्योंकि जानवरों में आत्मा नहीं है। पशु पक्षु जितने भी जानवर हैं उनके अंदर आत्मा नहीं होती है। उनके अंदर जीव होता है और शरीर होता है, उनके अंदर आत्मा नहीं है। हमारे अंदर आत्मा है। आपको पता है आप कौन हैं? आपको पता है आप कौन हैं? आप एक आत्मा हैं। हेलो, अपनी आइडेंटिफिकेशन को संभालिए, पहचानिए। What you are, you are a soul.
मैं एक आत्मा हूं। बोलिए, मैं एक आत्मा हूं, मैं एक आत्मा हूं, मेरे पास प्राण है, मेरे पास प्राण है और मैं शरीर में रहता हूं। Amen. This is your identification. आपका नाम आपके आइडेंटिफिकेशन नहीं है। विष्णु भाई, आपका नाम आपके आइडेंटिफिकेशन नहीं है। इसलिए आपने देखा होगा कि मरने के बाद कोई आपका नाम नहीं लेता। जैसे इंसान मर जाता है, भाई लाश को उठाओ, लाश को मत छुओ। अरे वो कल तक आपका बाप था, आपका भाई था, आपका पति था। नहीं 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 प्लीज प्लीज, अरे ज्यादा देर तक नहीं यार, दुर, दुर्गंध आने लगेगी यार। अरे ये निकाल लो, इसके ऊपर जो गले का हार वगैरह, नहीं निकालो। मैं आपने कभी सोचा है कितनी ढकौंसलेबाजी है? आप जानते हैं आपकी आइडेंटिफिकेशन क्या है? आप एक आत्मा हैं और आपकी आत्मा बिना यीशु के मरी हुई है। क्यों? क्योंकि उस आत्मा को मारा है पाप ने। आप पाप को समझ ही नहीं रहे। आप समझ रहे हैं झूठ बोलना क्या है यार, धंधा करना है तो झूठ बोलना पड़ेगा यार, थोड़ा बहुत धोखा देना पड़ेगा यार, धंधे का असूल है, देना ही पड़ेगा। अभी तो आप धोखा दे लेंगे, अभी तो आप झूठ बोल लेंगे, आगे क्या? Bible में क्या लिखा हुआ है कि मौत के बाद न्याय है, मौत के बाद न्याय है। यहां आपने अस्सी नब्बे साल गुजारे आपने, उसके बाद क्या है? न्याय के बाद, इस मौत के बाद आपको न्याय के लिए खड़े होना है परमेश्वर के सामने। या तो आप नरक जाएंगे या आप स्वर्ग जाएंगे। और अगर आप में पाप है तो आप स्वर्ग में नहीं जाएंगे। क्या फायदा? इसलिए यीशु मसीह मरा, उसने आपके पाप अपने ऊपर उठा लिए, ताकि यीशु मसीह को जब आप स्वीकार करते हैं तो आप पापों श्रापों से मुक्त हो जाते हैं। और जब आप पापों श्रापों से मुक्त हो जाते हैं तब उसकी आत्मा आपके अंदर आती है। आप जब पापों श्रापों से मुक्त हो जाते हैं तो आपकी आत्मा जिंदा हो जाती है और आपकी आइडेंटिफिकेशन आपको मिल जाती है, क्योंकि आप आत्मा हैं। आमीन।
मेरे भाई, आप नहीं जानते हैं यीशु मसीह कौन है। वो कोई धर्म लेकर नहीं आया और कोई धर्म है भी नहीं मेरे भाई। वो कोई धर्म लेकर नहीं आया। वो कहता है दुश्मनों को माफ करो, जो तुम्हें सताते हैं उनके लिए प्रार्थना करो। आमीन। सोचिए, जब वो क्रूस पर चढ़ाया जा रहा था, जब वो क्रूसिफिकेशन के ऊपर जा रहा था, महायाजकों ने, फिलिस्तीनियों ने, महायाजकों ने मरवाया, उसको कोड़े लगवाए, उनतालीस कोड़े, पूरे खाल उधेड़ ली उसकी। लेकिन क्रूस पर जब वो गया तो उसने क्या कहा? पिता परमेश्वर इन्हें माफ करना, क्योंकि ये नहीं जानते क्या कर रहे हैं। आमीन। क्यों? क्यों? क्योंकि उसकी माफी ही आपको आजाद करेगी। हेलो, ये जो हमें जीवन मिला है ना, बहुत बहुमूल्य है, बहुत बहुमूल्य है। हम इस जीवन को समझते नहीं है। हम अपने कुछ विधि विधान बना लेते हैं, हम अपने कुछ सिद्धांत बना लेते हैं, उसी के अनुसार हम चलने लगते हैं और इसीलिए हम धोखा खाते हैं। अगर आप परमेश्वर के बनाए हुए नियम पर चलेंगे, आप कभी धोखा नहीं खाएंगे। ये Bible दो हज़ार साल पहले, वैसे अगर पुराना नियम पढ़ें तो चार हजार, छह हजार साल पहले ये Bible लिखी हुई है। छह हजार पुरानी ये पवित्र शास्त्र है। इसका एक एक शब्द पवित्र है। जो हो रहा है इस समय इज़राइल और हमास में हो रहा है, ये लिखा हुआ है। अंतिम समय है। एक एक शब्द इसका सच है, एक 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 भविष्यवाणी इसकी सत्य है, क्योंकि ये लिखने वाला कोई और नहीं है, परमेश्वर है। आमीन। इसलिए उस यीशु को जानना और समझना और स्वीकार करना और उसके साथ रहना हमारे लिए बहुत जरूरी है, बहुत जरूरी है। First John one nine, First John one nine, पहला यूहन्ना एक का नौ। देखिए प्रभु आपसे क्या चाहता है, एक बहुमूल्य जीवन देने के लिए। अपने पड़ोसी से कहिए कि मुझे बहुमूल्य जीवन मिला है, क्या आपको मिला है? <laughs> Praise the Lord, hallelujah, hallelujah. शर्माइए मत, घमंड से करिए कि मुझे बहुमूल्य जीवन मिला है, आपको मिला है? आमीन। हमें अपने आप से पूछना है, हम कौन हैं, मैं कौन हूं? हेलो, एक बहुमूल्य जीवन मुझे मिला है, उस जीवन को हमेशा याद करना है। आपकी नौकरी होती है, आपके पास पैसा होता है, रोज सुबह उठते ही याद आता है इतना बैंक में डालना, इतना निकालना, इतना पैसा है, हाँ मेरे पास यही है। कोई फायदा नहीं है। उसको याद करिए, उसको धन्यवाद दीजिए और उसको बताइए कि आज धन्यवाद, आज आपने एक और रात मुझे सुख से दी और आगे आने वाला जीवन दिया जिसे मैं अच्छी तरीके से निभा सकूं, जिसे मैं आपके अनुसार बिता सकूं। अपने अनुसार जीना बहुत मुश्किल है, बहुत मुश्किल है। आपको सुबह से शाम तक कई कष्ट आते हैं, कई प्रॉब्लम्स आती हैं, आपकी हर योजना सफल नहीं होती है। बहुत कम है जिनकी अपनी योजना सफल हो जाती है। नहीं, आप योजना कुछ बनाते हैं, प्लानिंग कुछ बनाते हैं और अगले दिन कुछ और टूट जाता है और फिर आप अरे यार अगर ऐसा होता तो ये होता, ये बिजनेस में ना चलता। होता है कि नहीं होता? लेकिन अगर परमेश्वर के अनुसार आप चलेंगे तो वो आपकी प्लानिंग बनाएगा। आपको कुछ कुछ करने की जरूरत नहीं है। अगर हम परमेश्वर के अनुसार चलेंगे तो हमारी योजना बनाने वाला कौन है? परमेश्वर। और वो परमेश्वर हमारे भविष्य को जानता है, हमारे भविष्य को देखता है। वो क्या हम देखते हैं? नहीं। हम अपने कल को जानते हैं? नहीं जानते। आधे घंटे के बाद क्या होने वाला? नहीं। हमें नहीं पता कि पांच मिनट के बाद कौन सा विचार मेरे अंदर आने वाला है हमको, लेकिन उसको पता है, उसको पता है। वो कौन है? मेरा रचयिता। भजन संहिता एक सौ उनतालीस का एक और दो, साम 139 1 और 2, साम 139 1 और 2।
हे हे यहोवा, तूने मुझे जांच कर जान लिया है।
ये है हमारा परमेश्वर। आमीन। वो क्या चाहता है कि मेरे बच्चे मुझे जाने। हेलो, आप अपने पापा को जानते हैं ना कि पापा का मूड कब अच्छा रहता है, कब पापा से चॉकलेट मांग सकते हैं, कब पापा से पिक्चर जाने के लिए कह सकते हैं, है ना? इसी तरीके से हमें परमेश्वर को जानना है। वो है हमारा असली पिता। ये तो जमीनी पिता है, असली पिता कौन है? परमेश्वर, जो आपके पिता का भी पिता है, जो आपकी मां का भी पिता है। आमीन। वो कहता है, हे यहोवा तूने मुझे जांच कर जान लिया है।
जांच कर जान लिया है।
आगे
तू मेरा उठना बैठना जानता है और मेरे विचारों को दूर ही से समझ लेता है।
आमीन, आमीन। मैं कैसे उठता हूं, क्या सोच रहा हूं, सब तू जानता है, तुझसे कुछ नहीं छिपा, और तू मेरे विचारों को दूर से ही समझ लेता है।
जो विचार मेरे अंदर आने वाले हैं उनको तू समझ लेता है। कई विचार ऐसे होते हैं जो परमेश्वर की ओर से आते हैं और कई विचार ऐसे होते हैं जो शैतान की ओर से आते हैं। आप अगर परमेश्वर की धार्मिकता में हैं तो आपको पता लग जाएगा कि परमेश्वर की ओर से क्या विचार आने वाले हैं और शैतान कौन से विचार लेकर आने वाला है। जब तक परमेश्वर की धार्मिकता आपके अंदर रहेगी, उसका स्वभाव आप उसके आपके अंदर रहेगा, उसकी आत्मा की अगुवाई में आप चलेंगे, आप आराम से जान जाएंगे कि ये स्वभाव, ये जो विचार है, ये शैतान की ओर से है। हालेलुया। इसलिए प्रार्थना करिए कि परमेश्वर जो विचार मेरे अंदर आने वाला है, अगर वो आपकी ओर से नहीं है तो मैं यीशु मसीह के नाम से उसको निकालती हूं। वो विचार मेरे अंदर ना आए। Praise the Lord. आप मांग कर देखिए, आपके अंदर गलत विचार आना बंद हो जाएंगे। आप कहिए प्रभु से कि जो जो विचार मुझे अशुद्ध करने वाला है उस विचार को रोक दे तू। आमीन। Praise the Lord. इसलिए वो क्या चाहता है? फर्स्ट जॉन वन का नौ पढ़िए बेटा।
यदि हम अपने पापों को मान ले तो वह हमारे पापों को क्षमा करने और हमें सब अधर्म से शुद्ध करने में विश्वास योग्य और धर्मी है।
आमीन, आमीन, आमीन। यदि हम अपने अपराधों को मान लें, अभी प्रॉब्लम कहां होती है? हम परमेश्वर को मनुष्य जैसा समझते हैं। ध्यान से समझिए, मेरी तरफ देखिए। हम परमेश्वर को मनुष्य की तरह समझते हैं। आप कोई काम गलत करते हैं या कोई पाप करते हैं तो आप नहीं चाहते कि मैं किसी को बताऊं, मुझसे कोई गलती हो गई है, मैं अपनी बीवी को नहीं बताऊं, अपने पति को नहीं बताऊं, अपने बच्चों को नहीं बताऊं। यार क्यों ही बताऊं यार, क्या समझेंगे मेरे बारे में यार, क्या सोचेंगे मेरे बारे में, मुझसे गलती हो गई, मैंने पाप किया यार, नो यार। लेकिन आप परमेश्वर से भी छुपा लेते हैं। आमीन। और परमेश्वर को सब कुछ पता है, परमेश्वर से कुछ नहीं छुपा। परमेश्वर को पता है कि आपने पाप किया है, परमेश्वर को पता है कि आपने झूठ बोला है, लेकिन वो कब आपको माफ करेगा? जब आप चाहेंगे। वो कब आपको शुद्ध करेगा? जब आप चाहेंगे। आप रोटी कब खाएंगे? जब आप मांगेंगे। आमीन।
आप दस दिन मत मांगिए रोटी, मैं देखता हूं घर में कितनी बार आपको रोटी मिलती है। You have to tell, भूख लगी भाई नाश्ता दे, भाई रोटी दे। परमेश्वर चाहता है, वो क्या कहता है, जब तू पाप करे तो उससे मांग, उससे क्षमा मांग। यदि हम अपने पापों को मान लें, कब आप मांगेंगे? जब आप मान लेंगे। हेलो, इंसान का सबसे बड़ा प्रॉब्लम यह है कि वो मानता नहीं है। आप गलती करके नहीं मानते। परमेश्वर आपकी आत्मा को शुद्ध रखना चाहता है, परमेश्वर आपके अंदर से पाप को निकालना चाहता है, लेकिन आप नहीं मान रहे हैं। आप कह रहे हैं नहीं मैंने नहीं किया पाप। एक बहुत पुराना किस्सा है, एक मेरे दोस्त थे, उनकी माँ बीमार थी और उनकी बहू उनके सामने खड़ी थी और दोस्त ने कहा कि प्लीज़ आइए ब्रदर, मेरे लिए, मेरी मम्मी के लिए प्रार्थना करिए। मैं कहा ठीक। मैं गया हॉस्पिटल में और जैसे ही मैं प्रार्थना लगा, प्रार्थना करने लगा, परमेश्वर ने मुझसे कहा कि इस बहन से बोलो कि अपनी बहू को माफ़ कर दे। मैंने कहा आंटी ये आपकी बहू है? कहता हाँ। मैंने कहा इन्हें माफ़ कर दीजिए, प्रभु आपको आशीष दे। नहीं, मैं, मा-, मैं इसे माफ़ नहीं करूंगी। मैंने कहा नहीं माफ़ करेंगी तो आपको बीमारी आपकी दूर नहीं होगी, इन्हें माफ़ कर दीजिए। कहते नहीं, ये जब से आई है इसने मेरे बेटे को बरगला दिया, जब से आई है इसने ऐसा किया वैसा किया वैसा किया, मैं नहीं माफ़ करूंगी। मैंने उसकी बहू से कहा, मैंने कहा बेटा आप माफ़ कर दो। नहीं, मैं भी नहीं माफ़ करूंगी। और मैं आ गया, दोनों को समझा के, दोनों कहते मैं माफ़ नहीं करूंगी। मैं समझा के आ गया। पंद्रह दिन के बाद मेरे दोस्त का फोन आया कि मेरी माँ की हालत बहुत ख़राब है, अभी तो उसका वेट भी बहुत कम होता जा रहा है, ना कुछ खा रही हैं और जो खा रही हैं वो लग नहीं रहा उनको, क्या करूं मैं, एक बार और आप आइए प्रार्थना करिए। मैंने कहा भाई मैं क्या करूं, जो मैं चाहता हूं वो तो कर नहीं रही, मैं तो प्रार्थना कर सकता हूं, प्रभु कहता है उनसे बोलो माफ़ करें। कहते नहीं एक बार प्लीज़ आओ। तो पंद्रह दिन के बाद मैं गया हॉस्पिटल में और देखा मैंने तो उनकी हालत बहुत ख़राब थी, बिल्कुल उनका चेहरा कम-, कमज़ोर हो गया था, इधर बहू थी वो थी, वो कॉरिडोर में बहू घूम रही थी। मैंने बहू से समझाया, मैंने कहा बेटा क्या प्रॉब्लम है?
क्या तुम इस माँ को अपने, इस सास को अपनी माँ नहीं समझती हो? क्या प्रॉब्लम है? कितनी ऐसी ऐसी प्रॉब्लम है, ये मेरे पति को भड़का देती है। मैंने कोई बात नहीं, प्रार्थना करो, परमेश्वर ठीक करेगा। उसको मैंने समझाया, वो समझ गई कि ठीक है। माँ के पास गया, मैंने कहा ये आपकी बहू नहीं, आपकी बेटी है, कभी गलती कर सकती है, कोई बात नहीं, इसको माफ करिए। आप माफ करेंगे तो आप आशीष पाएंगे। खैर परमेश्वर ने कृपा की और उस माँ ने कहा कि ठीक है। मैंने कहा माफ़ करिए, सामने बहू थी, मैंने कहा ठीक है मैं अपनी बहू को माफ़ करती हूँ। बहू ने उसी समय पैर छुए और रोने लगी कि माँ जी मुझसे कोई गलती हुई, ये माफ़ करिए। और मैं आपको बताता हूँ, सेकेंड डे से उनकी जो बीमारी है वो जाने लगी। दो दिन के अंदर वो ठीक हो गई। आपको पता है आपकी बीमारी आपके अंदर है, आपका पाप आपको अशुद्ध करता है। आपका पाप जो है ना, अशुद्ध आत्मा घर में लेकर आता है। आप नहीं समझ रहे हैं, आप नहीं समझ रहे हैं। रोमियो सात का पंद्रह पढ़िए। जब आप पाप में होते हैं ना, आपको नहीं पता कि आपका पाप क्या कर रहा है। यही तो यीशु मसीह आपको बताना चाहता है। कई बार आप जानते हैं कि ये मैं पाप कर रहा हूं, मैं गलत कर रहा हूं यार, लेकिन फिर भी आप रोक नहीं पाते अपने आप को। ऐसा होता है कि नहीं होता है? आपको पता है कि मैं गलत कर रहा हूं, आप एहसास भी करते हैं कि मैं गलत हूं, लेकिन आप अपने आप को रोक ही नहीं पाते। होता है कि नहीं होता ऐसा? है ना? तो क्या लिखा हुआ सात का पंद्रह?
जो मैं करता हूँ उसको नहीं जानता, क्योंकि जो मैं चाहता हूँ वो नहीं किया करता, परंतु जिससे मुझे घृणा आती है वही करता हूँ।
मैं उन्नीसवां पढ़ लो इसी, इसी के साथ।
क्योंकि जिस अच्छे काम की मैं इच्छा करता हूँ वो तो नहीं करता, परंतु जिस बुराई की इच्छा करता नहीं करता वही किया करता हूँ।
मैं आप जानते हैं कि अच्छा काम क्या है। मैं अगर अपना पास बताऊं, मैं बॉलीवुड से हूं, मैं दस फिल्मों का हीरो रह चुका हूं। दस फिल्में मैंने बॉलीवुड में एज ए हीरो करी हैं। उससे पहले मैं टीवी अनाउंसर था, 83 टू 89, पाँच साल I was TV announcer. News पढ़ता था मैं, न्यूज़ दूरदर्शन तब था। 92 में जी टीवी आया और मैं अंधेरी में रहता था, अभी भी मेरा फ्लैट है वहां पर।
लेकिन मैं ड्रिंक करता था, प्रभु में नहीं था, मैं प्रभु को नहीं जानता था और ड्रिंक करता था मैं। और मैं रोज सुबह कहता था नहीं गलत है यार, मेरी हालत इतनी खराब थी, मेरा बच्चा था, मेरी पत्नी थी, इतनी हालत हमारी खराब थी, पैसा नहीं था, लेकिन ड्रिंक के लिए कहीं से कहीं से पैसा आ जाता था। और मैं रोज शाम को कहता कहता नहीं यार कल नहीं पीऊंगा, फिर पीने लगता था। जब मैं प्रभु में आया तो मुझे एहसास हुआ कि यार वो जो पाप था मेरे अंदर वो मुझे करने के लिए रोकता था। Praise the Lord. आप याद रखिए, जो पीने वाले हैं आपको पिलाने के लिए बहुत मिल जाएंगे, खाना खिलाने के लिए कोई नहीं मिलेगा, कोई नहीं मिलेगा खाना खिलाने के लिए। भैया उनसे बोलो आज मुझे भूख लगी रोटी खिलाओ, नहीं नहीं नहीं, शाम को जाइए, अरे भाई यार बैठना, वो आपको खाने से ज्यादा महंगी दारू पिला देंगे। हाँ, नहीं नहीं वैसे बात कर रहा हूं मैं। क्यों? क्योंकि आपको कौन उकसा रहा है? पाप। आपको नहीं पता है कि आप उस पाप के सहारे चल रहे हैं। इसलिए वो क्या कहता है, पहला पहला यूहन्ना एक का नौ, कि यदि तू अपने पाप को मान ले, आमीन, मान ले। परमेश्वर ने आपको क्यों चुना है पता है आपको? जब परमेश्वर ने आपको चुना है तब भी आप पापी थे, हाँ के ना? जब आपको चुना आप पापी थे कि नहीं थे? क्यों चुना आपको? क्योंकि परमेश्वर ने आप में कहीं ना कहीं ज्योति देखी। आमीन। परमेश्वर आपको अंदरूनी रूप से जानता है। हेलो, परमेश्वर आपकी अंदरूनी पवित्रता को जानता है। भजन संहिता 45 का 10 और 11 पढ़िए। भजन संहिता 45 का 10 और 11, इसको मैं समझाऊंगा आपको तरीके से। साम 45 10 11, साम 45 10, हाँ बोलिए।
हे राज, हे राजकुमारी सुन और कान लगाकर ध्यान दे, अपने लोगों और अपने पिता के घर को भूल जा,
हम्म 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 आमीन। आगे 11वां,
और राजा तेरे रूप की चाह करेगा।
आमीन।
क्यों?
आप सोचिए कौन है राजकुमारी, आपको पता है? परमेश्वर ने कलीसिया को दुल्हन कहा है। परमेश्वर ने कलीसिया को दुल्हन कहा है।
क्यों परमेश्वर आपको कब संवारेगा? जब आपको, आप उससे दूर हो जाएंगे। प्रेज़ the Lord. दसवां पढ़िए, दसवां, हे राजकुमारी सुन, कान लगाकर ध्यान दे, अपने लोगों और अपने पिता को भूल जा।
हे राजकुमारी सुन, ध्यान दे,
संसार से आपको क्यों बुलाता है वो? क्योंकि जब तक आपके अंदर संसार है आप परमेश्वर को नहीं सुन सकेंगे, आप समझ नहीं पाएंगे कि परमेश्वर क्या कह रहा है, क्योंकि आपके इर्द गिर्द कुछ और है। अभी भी कई लोग यहां पर बैठे हुए हैं यहां पर, लेकिन ध्यान कहीं और जा रहा है आपका। परमेश्वर आपकी मनोहरता, परमेश्वर आपकी सुंदरता को चाहता है जो आपके अंदर है। इसलिए ग्यारहवां क्या कहता है?
और राजा तेरे रूप की चाह करेगा, क्योंकि
राजा तेरे सुंदरता की चाह करेगा। वो परमेश्वर तेरे सुंदरता को चाहता है। वो चाहता है कि तेरी सुंदरता को मैं देखूं, इसलिए उसने अपने इकलौते पुत्र के लहू से आपको शुद्ध किया है। Praise the Lord. Ibrahim से परमेश्वर ने क्यों कहा था कि अपने उर देश को छोड़कर आ? तेरा को क्यों नहीं कहा? हारान को क्यों नहीं कहा? इब्राहिम से क्यों कहा? लूत से क्यों नहीं कहा? क्योंकि इब्राहिम को चुना था उसने। इब्राहिम के अंदर वो नूर था, इब्राहिम के अंदर वो था मोती, वो चुनी हुई चीज थी, वो कीमती चीज थी जिसे परमेश्वर देख रहा था, लेकिन इब्राहिम नहीं समझ पा रहा था। इसलिए इब्राहिम से कहा अपने परिवार को छोड़कर आ, ताकि तू संसार को भूल जाए, मुझे सुन। जब तक संसार तेरे साथ रहेगा, संसार के साथ रहना मुश्किल नहीं, आसान, कोई गलत नहीं है। आप पैसा कमाएं कोई गलत नहीं है, लेकिन आप पैसों के गुलाम ना हो जाएं। आप पैसे को भगवान ना समझने लगे, अपनी ताकत को भगवान ना समझने लगे, अपनी ताकत को, अपनी बॉडी बिल्डिंग को अपना, अपनी वो ना समझने लगे कि साहब मैं ताकत हूं, अब मेरा कोई कुछ नहीं बिगाड़ सकता। नहीं, प्रेज़ the Lord. परमेश्वर आपकी सुंदरता की चाह करता है, और वो सुंदरता कहां है? आपके अंदर। इसलिए इब्राहिम को परमेश्वर ने चार बार वाचा बांधी कि नहीं, मैं तुझे ऊंचा स्थान दूंगा, मैं तुझे मान दूंगा, मैं तेरे वंश को बढ़ाऊंगा, जो तुझे आशीष देगा उसे मैं आशीष दूंगा, जो तुझे श्राप देगा उसको मैं श्राप दूंगा, मैं तुझे चांद और सारे जित-, जितने चांद और सितारे दिख रहे हैं, तारे दिख रहे हैं, उतना तेरा वंश बढ़ाऊंगा।
लेकिन अब्राहम के आसपास संसार था। वो उर देश से तो आ गया था, लेकिन संसार नहीं हटा था। वो नहीं चाहता था परमेश्वर कि लूत उसके साथ आए, वो लूत को लेकर आ गया। परमेश्वर नहीं चाहता था कि वो मिस्र में जाए काल में, वो मिस्र चला गया। परमेश्वर नहीं चाहता था कि हाजरा को वहां से लेकर आए, वो हाजरा को लेकर आ गया। परमेश्वर नहीं चाहता था कि हाजरा से बच्चा हो, हाजरा से बच्चा हो गया। Praise the Lord. परमेश्वर उसके अंदर वो देख रहा था नूर, उस ज्योति को देख रहा था, लेकिन अब्राहिम नहीं देख रहा था। और जिस दिन ये संसार इब्राहिम के आसपास से हटा, जिस दिन परमेश्वर ने अब अब्राहम को इब्राहिम कहा, जिस दिन उसका नाम चेंज किया, उस दिन उसके अंदर तब्दीली आई। और ऐसी तब्दीली आई कि जब उत्पत्ति 22 में परमेश्वर ने कहा अपने इकलौते पुत्र को मेरे लिए बलि कर, और वो एकदम तैयार हो गया। आमीन। 100 साल में उसे बच्चा मिला था और एक बार में बलिदान करने के लिए तैयार होगा। क्यों? क्योंकि संसार हट गया था उसके पास। वो परमेश्वर को जानने लगा था, वो परमेश्वर की परीक्षा को जानने लगा था। जब तक संसार आपके चारों तरफ से नहीं हटेगा, आप प्रभु को नहीं जान पाएंगे, आप प्रभु को नहीं जान पाएंगे। Praise the Lord. आपका बिजनेस बहुत बड़ा हो सकता है, लेकिन मैं आपका बिजनेस नहीं कर पाऊंगा। मैं शायद पढ़ा लिखा हूं, क्योंकि मुझे उसका इल्म नहीं है। जब तक आपकी चीजों को मैं सीखूंगा नहीं, तब तक मैं नहीं कर पाऊंगा। जब तक आप इस नियम के अनुसार नहीं चलेंगे, तब तक वो आशीष आप नहीं पा पाएंगे। Praise the Lord. आपके घर के हर नियम होते हैं, हर घर का अपना नियम होता है। इसी तरीके परमेश्वर का नियम है। Hallelujah, praise the Lord. उसने आपके अंदर अपनी ज्योति रखी हुई है, इसलिए उसने कहा कि तेरे जन्म लेने से पहले मैंने तुझे चुना है। हालेलुया। लेकिन आप अपने आप को नहीं पहचान पाते हैं। अभी भी यहां कई लोग हैं, कई सालों से आते हैं, जरा सी प्रॉब्लम आती है भटक जाते हैं, आप चर्च आना भूल जाते हैं। जरा सी प्रॉब्लम, जरा सी तकलीफ आपको दूर कर देती है, क्योंकि आप समझते नहीं कि आपको मिला क्या है। मुझे यीशु मसीह के द्वारा मिला क्या है। मुझे वो दौलत मिली है जिसका कोई भी मूल्य नहीं है। उसका किसी के संग आप बंटवारा नहीं कर सकते, आप किसी के संग उसकी उपमा नहीं कर सकते। Praise the Lord, hallelujah. इसलिए वो कहता है कि उस चीज को मानो। भजन संहिता 19 का 12 13, तेरहवां निकालो।
Psalm 19:13, praise the Lord. जब तक तू अपने पाप को मानेगा नहीं तब तक तू उसके अनुसार चलेगा नहीं। उसको निकालने में जब तक तू मानेगा नहीं तब तक उसको
हालेलुया।
छोड़ने के लिए चाह नहीं होगी तेरी इच्छा। पढ़िए बेटा,
तू अपने दास को ढिठाई के पापों से भी बचाए रख, वे मुझ पर प्रभुता करने न पाए।
हाँ बारहवां पढ़ लो, पहले बारहवां पढ़ो।
अपनी भूल चूक को कौन समझ सकता है? मेरे गुप्त पापों से तू मुझे पवित्र कर।
आमीन। अपनी भूल चूक को, कभी कभी आप बोलते हैं भूल चूक से पाप हो गया, अरे यार अचानक ही हो गया, मैं करना नहीं चाहता था, हो गया, कोई बात नहीं, लेकिन हमेशा नहीं होना चाहिए। आज आपने भूल चूक की, परमेश्वर ने आपको माफ किया, इसका मतलब ये नहीं कि कल भी आप भूल चूक करें। नहीं तो आप प्रार्थना करिए कि अपनी मेरी भूल चूक से मुझे बचा, जो भूल चूक से, क्योंकि शैतान बड़ा शातिर है। मैं आपको सच कह रहा हूं, पाप आप नहीं कर रहे हैं, आप गलत नहीं हैं, आप घर में अशांति नहीं ला रहे हैं, क्योंकि आप कमजोर हैं इसलिए शैतान आपके अंदर काम कर रहा है। एक आदमी आपके अंदर काम कर रहा है और आप समझ नहीं पा रहे हैं, आप समझ नहीं पा रहे हैं कि वो जो बाहर का आदमी है, जो शैतान जो आपके अंदर है, वो आपकी जिंदगी को, आपके परिवार को, आपके रिश्तों को खत्म कर रहा है और आप समझ नहीं पा रहे हैं, आप समझ नहीं पा रहे हैं आप, क्योंकि आप शरीर के सुख में इस तरीके से लिपटे हुए हैं। शैतान ने आपको शरीर के सुख के लिए इतना इतना आपके अंदर डाल दिया है कि आप उसे निकल नहीं पा रहे हैं और आप सही सुख जो सामने रखा है उसको देख ही नहीं पा रहे हैं। नामान कोढ़ी एक सीरिया का सेनापति था, बहुत बड़ा आदमी था। दूसरा राजा पांच का एक और दो अगर पढ़ेंगे, बहुत बड़ा राजा था, सीरिया का सेनापति था, परंतु किंतु उसके अंदर कोढ़ था। क्या था? कोढ़ था। जो परंतु और किंतु है ना सर, हमारे जीवन में आते हैं ना, ये बड़े हमें डराते हैं। वो परिवार बहुत अच्छा है यार, बहुत अच्छा धंधा है उनका, बहुत अच्छा है, बीवी अच्छी है, बच्चे भी अच्छे हैं, बहुत है, गाड़ी भी है, सब कुछ है, परंतु उनके घर से लड़ाई की आवाज ही आती है। ये जो परंतु शब्द है ना, पास्टर सब कुछ चल रहा है मेरे जीवन में, अच्छी नौकरी है और अच्छा है, बच्चा भी अच्छा है, सब कुछ अच्छा है, परंतु नींद नहीं आती रात को। परंतु ये जो परंतु शब्द है ना, बड़ा डेंजरस है। हालेलुया। ये सीरिया का सेनापति था नामान, उसका नाम था, बहुत बड़ी जंग इसे लड़ी थी, परंतु उसके पास कोढ़ था। क्या था? कोढ़ था। उसको किसी ने बताया कि जा भाई इज़राइल में जा, वहां पर एक नबी है एलिया, एलिसा, एलिसा है और बहुत सामर्थी है, वो प्रार्थना करेगा तेरा कोढ़ चला जाएगा। उसने कहा ठीक है भाई मैं जाता हूं इज़राइल में। उसने राजा का लेटर लिखवाया और पूरी सेना ली उसने और पूरे अपने कपड़े लिए, बारह जोड़ी सोने और सोना लिया, चांदी लिया, बड़ा उसने जेवरात लिया और वो एलिसा नबी से मिलने के लिए गया। लेकिन जैसे ही एलिसा नबी के घर पहुंचा, जहां पर एलिसा नबी रहता था कुटिया में, ये संत तो कुटिया में ही रहते हैं ना, उसने बताया नामान, बोलो नामान आया सेना सेनापति और मिलना चाहते हैं हम। तो एलिसा ने अपने चेले को भेज दिया, जाओ उसको बोलो यर्दन नदी में सात डुबकियां लगाओ। वो नाराज हो गया कि मैं सात डुबकियां यर्दन नदी में लगाऊं? अरे क्या सीरिया में क्या नदियां नहीं है क्या? मैं वहां डुबकियां नहीं लगा सकता? मैं यहां डुबकियां लगाऊं? अरे मैंने सोचा था ये नबी आएगा, मेरे घाव पर हाथ फेरेगा, मेरे लिए प्रार्थना करेगा कि मैं चंगा हो जाऊं, ये बाहर निकल कर भी नहीं आया और मुझे बोल दिया कि जाओ, मैं नहीं कराऊंगा। तो उसके सेवक ने आकर कहा कि भाई साहब, प्रभु आप क्यों नाराज होते हैं? क्या उसने गलत कहा है? उसने यही तो कहा है ना कि यर्दन नदी में जाकर सात डुबकियां लगा लीजिए, कोई बड़ी बात तो नहीं है। अगर आपको कुछ और करने के लिए बोलता तो आप बुरा मानते, वो निकाल लीजिए। तो उसको समझ में आई कि हाँ चलो ठीक है। ये बहुत विस्तार से मैं आपको शॉर्ट बता रहा हूं। तो वो यर्दन नदी में गया। वो जो सेना थी जिसके सामने वो घमंड करता था, जिसके सामने वो गुरूर करता था, उसके सामने वो नंगा हुआ। उन सेनाओं के सामने अपने कपड़े उतारे। जो सेना दस दस आदमी उसे कपड़े पहनाते थे, आज वो खड़े हुए हैं, उसको देख रहे हैं और वो कपड़े उतार रहा है।
और यरदन नदी के अंदर जाता है, डुबकी लगाता है और सेना देख रही है। वो अपने अंदर सोच रहा है कि मैं, मेरी एक आज्ञा पर कितने लोग शहीद हो जाते थे, मैं एक बार बोलता था और ये लोग मुड़ते थे, आज मैंने एक बार लगाया कुछ नहीं हुआ, दो बार लगाया कुछ नहीं हुआ। मासूमियत के साथ, मायूसी के साथ, बेचैनी के साथ उसने सात डुबकियां लगाई और जब सातवीं लगाकर बाहर आया तो उसका अंग बच्चे की तरह पवित्र हो गया। आमीन। क्या बताना चाहता है वचन यहां पर? क्या ठीक करना चाहता था परमेश्वर? उसके अंदर से घमंड को निकालना चाहता था। आपको बेचैन कौन कर रहा है? घमंड। आपकी रातों की नींद कौन उड़ा रहा है? आपका घमंड। आपका स्वभाव आपको रातों की नींद, आपके अंदर बेचैनी, आपके घर में लड़ाइयां कौन पैदा कर रहा है? आपका घमंड। यस। क्या किया परमेश्वर ने? उसको दीनता दी, उसको नम्रता दी। जैसे ही वो दीनता और नम्रता के संग झुका, उसका रोग दूर हो गया। आमीन। आपके अंदर कोई रोग है अगर, अगर आपके अंदर भी कोई घमंड है मेरी बहन मेरे भाई, अगर आपके अंदर लगता है कि नहीं मैं कुछ हूं, मैंने कुछ जिंदगी में किया है, मेरा कुछ है, निकाल दीजिए। आज आप ठीक हो जाएंगे, आज आप चंगे हो जाएंगे। प्लीज अपने आप को शुद्ध करिए। हेलो, परमेश्वर नहीं चाहता है कि हमारे अंदर घमंड हो। घमंड से चढ़ी हुई आंखें परमेश्वर को बर्दाश्त नहीं है। नीति वचन छह का सत्रह, प्रोवर्ब्स सिक्स सेवनटीन, लास्ट वचन पढ़ रहा हूं मैं आपके लिए। प्रोवर्ब्स सिक्स सेवनटीन, हाँ
अर्थात घमंड से चढ़ी हुई आंखें, झूठ बोलने वाली जीभ और निर्दोष।
सोलहवां पढ़ो, सोलहवां पढ़ो।
छह वस्तुओं से यहोवा बैर रखता है, वरन सात है जिनसे उसको घृणा आती है।
जिनसे वो घृणा करता है परमेश्वर, और उनमें पहला क्या है? घमंड से चढ़ी हुई आंखें।
घमंड से चढ़ी हुई आंखें।
नहीं, क्या आप परमेश्वर से दूर होना चाहते हैं? क्या आप चाहते हैं कि परमेश्वर आपसे घृणा करे? वो परमेश्वर जिसने इस सृष्टि को रचा है, वो परमेश्वर जिसने आपको बनाया है, वो परमेश्वर जिसने आपको थामे है, क्या आप चाहते हैं कि वो आपसे घृणा करे?
ऐसा अपने अंदर अगर घमंड है निकालिए, निकालिए उस घमंड को। यस, परमेश्वर का प्रेम, परमेश्वर की दीनता अपने अंदर लेकर आइए। Praise the Lord. प्रभु आपको बहुत आशीष दे। Hallelujah, praise the Lord.
Hallelujah. Praise the Lord.
जोर से तालियां बजाइए पिता परमेश्वर के लिए, पवित्र आत्मा के लिए, यीशु मसीह के लिए। कोई बोलेगा हालेलुया, हालेलुया। बोलिए यीशु मसीह की, यीशु मसीह की, यीशु मसीह की। जोर से तालियां बजाइए। Hallelujah, praise the Lord.